Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP Star, the super learning platform. यार लाखों aspirants जो भी NEET की तैयारी कर रहे होते हैं या JEE की तैयारी कर रहे होते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री काफ़ी स्टूडेंट्स को बेहद परेशान करता है। काफ़ी स्टूडेंट परेशान रहते हैं कि यार इतने सारे रिएजेंट होते हैं, याद ही नहीं रहता। LAH क्या करता है, NaBH4 क्या करता है, वुल्फ किश्नर में क्या था, क्लेमेंसन में क्या था। सबसे ज़्यादा दिक्कत ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भूलने की रह जाती है। तो यार ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को ओवरऑल याद रखना और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को स्ट्रेंथन करने के लिए क्या करना चाहिए, आज इस सेशन में आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। स्टार्ट करते हैं सेशन। उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो NEET या JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं। गाइस, आज से AOTS 2.0, that is ATP online test series, जिसमें क्वेश्चन वाइज वीडियो सॉल्यूशंस आप सभी को प्रोवाइड किए जाते हैं। एनरोलमेंट्स स्टार्ट हो चुके हैं। एनरोलमेंट आप हमारी ऐप से यानी ATP star app से या वेबसाइट से कर सकते हैं। एंड पहला टेस्ट जल्द ही होने वाला है, तो जल्दी से एनरोल करें एंड टेस्ट की तैयारी शुरू कर दें। होपिंग that आप सभी को AOTS 2.0 में बहुत मजा आएगा। चलिए गाइस, अब मैं आपको बताता हूं कि देखो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को स्ट्रेंथन कैसे करना है, how to memorise organic chemistry. तो देखो यार, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को रिमेंबर करने के लिए सबसे पहला पॉइंट ही ये है that you don't have to cram it, you don't have to learn it. पहली चीज यही है, क्योंकि समझ रहे हो ना दिक्कत कहां पे होती है, अगर हम किसी चीज को क्रैम करते हैं तो हमारे अंदर तक वो बसती नहीं है, उसका रीजन तो हमें बहुत क्लियर होता नहीं है, तो फिर बाद में क्या होता है कि वही चीजें हम भूल जाते हैं। यानी first most important thing is, yes, you have to understand organic chemistry, understand it properly. अब सिर्फ अंडरस्टैंडिंग से याद नहीं होता, अंडरस्टैंडिंग के बाद अप्लाई भी करना होता है। यानी दो पार्ट हो गए, एक तो understanding and second is application as well as revision. तीन पार्ट इसके अंदर है। सबसे पहले हम अंडरस्टैंडिंग के बारे में बात करते हैं। यार देखो, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो है ना, उसके अस्त्र शस्त्र जो होते हैं आप सभी जानते हो। अगर आईपीएसी नेमिंग बिल्कुल भी नहीं आएगी तो आगे जब जब नाम आएंगे तब तक परेशान होगे। जीओसी नहीं आएगी, electronic displacement effect plus I minus I plus M minus M नहीं आएंगे तो आगे परेशान होते रहोगे। उसके अलावा आइसोमेरिज्म जो अगर हम बात करें तो वो भी डिसेंट लेवल पे आप सभी को आना चाहिए होता है, ठीक है। तो सभी को पता है ये आना चाहिए। लेकिन अब मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि पहली चीज़, अगर आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को जल्दी सही करना चाहते हो तो आईपीएसी बहुत डिटेल में ज़रूरत नहीं होती। आईपीएसी आप एनसीईआरटी लेवल का कर लो, that is more than sufficient for NEET as well as JEE, दोनों के लिए ही मोर देन सुफिशिएंट है। Got it everyone? तो आईपीएसी आप एनसीईआरटी लेवल का कर लो, ठीक है। उसके बाद जीओसी आइसोमेरिज्म को कितना भी डिटेल में जा सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट एनसीईआरटी लेवल का तो होना चाहिए, नहीं तो उसके बिना रिएक्शंस, मैकेनिज्म और ये सब समझ में नहीं आएंगे। लेकिन आईपीएसी में इतना बहुत होता है, आईपीएसी में गहरी डुबकियां लगाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। तो कई बार क्या होता है कि हमारी ऑर्गेनिक शुरुआत अच्छी नहीं रहती, थोड़ा ख़राब हो जाता है, उसको सही करने के लिए हम बहुत ही आराम आराम से दोबारा शुरू करते हैं। नहीं भाई, इतना टाइम नहीं लगाना, आईयूपीएसी जल्दी से करो, क्योंकि नाम है, नाम धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ याद हो जाते हैं। ओके, नाउ अब अगला पार्ट होता है रिएक्शन वाला पार्ट। रिएक्शन वाला पार्ट में hydrocarbon, oxygen containing compounds, nitrogen derivatives, aromatic compounds, बहुत सारी चीजें होती हैं। और उसके अलावा biomolecule, polymers, chemistry in everyday life वाला चैप्टर भी रहता है। तो जहां तक रिएक्शन वाले पार्ट की अगर मैं आप सभी को बताऊं तो रिएक्शंस जो होती है ना, उनके जनरल मैकेनिज्म, अब स्टूडेंट्स को मैकेनिज्म्स में बड़ी टेंशन होती है। मैं आपको सभी को बताता हूं, मैंने एक वीडियो बनाया था how to understand any organic reaction, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन को अंडरस्टैंड कैसे किया जाए। आप पता है किसी भी रिएक्शन को अंडरस्टैंड कर सकते हो, हर स्टेप को अंडरस्टैंड कर सकते हो, और उसका रामबाण होता है इलेक्ट्रोफाइल एंड न्यूक्लियोफाइल को पहचानना। अगर हम इलेक्ट्रोफाइल यानी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसी को और न्यूक्लियोफाइल जो इलेक्ट्रॉन डोनर होता है इसको पहचान जाते हैं, इसको अगर हम पहचान जाते हैं तो किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आती। हर स्टेप में न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल को इलेक्ट्रॉन देता है, एक नया बॉन्ड बनता है तो एक पुराना बॉन्ड टूटता है। यानी अगर तुमने शुरू वाले मैकेनिज्म्स अंडरस्टैंड कर लिए, समझ लिए कि भाई सारा प्रोसेस यानी इलेक्ट्रॉन कहां से कहां ट्रांसफर हो रहे हैं, तो then you will be comfortable with the mechanisms. याद रखिए कि आपको सारे जो मैकेनिज्म्स होते हैं, you don't have to remember all of them. बहुत सारे मैकेनिज्म्स क्लास में इसीलिए बताए जाते हैं ताकि you will be able to understand कि भाई व्हाट इज हैपनिंग. जैसे कि मैकेनिज्म्स ऑफ PCl5 है, मैकेनिज्म ऑफ SOCl2 है, बहुत सारे ऐसे मैकेनिज्म है जिनका कोई भी यूज नहीं है। आपको जो मैकेनिज्म पता होने चाहिए वो होते हैं जनरल मैकेनिज्म। जनरल मैकेनिज्म मतलब हाइड्रोकार्बन में जैसे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होता है या न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, जो अपने फंडामेंटल मैकेनिज्म्स होते हैं वो आपको अच्छे से पता होने चाहिए, क्योंकि पूरी ऑर्गेनिक मेनली 8 से 9 जो फंडामेंटल मैकेनिज्म्स हैं उन पे बेस्ड होती है। अंडरस्टूड? तो मैकेनिज्म से घबराने का नहीं है अपने को, मैकेनिज्म्स से दोस्ती करने का, समझने का है। ये प्यार मोहब्बत का रिश्ता है इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल के बीच में। एक नया बॉन्ड बनता है और नया बॉन्ड बनाने के लिए पुराना तोड़ना पड़ता है। लाइफ का यही उसूल है। ओके डियर स्टूडेंट्स, अगली चीज, अब इसमें आपको डिफरेंट क्वेश्चन, अब बात आती है एप्लीकेशन की। चलो यार, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई, अब मुझे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस करो, ठीक है। मतलब आप सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस भी कर लो। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में रिवीजन के लिए भी बढ़िया रहती है वो रहता है कन्वर्जेंस। यानी रिवीजन भी प्रैक्टिस के थ्रू करोगे तो that would be the best way for you. तो कन्वर्जेंस जो होती है वो आपको एनसीईआरटी के पीछे भी मिल जाएगी, खासकर ऑक्सीजन कंटेनिंग कंपाउंड्स वगैरह में, इन सब में आपको अच्छी खासी कन्वर्जेंस मिल जाएगी। कन्वर्जेंस जो होती है ना ऑर्गेनिक की, ये पजल्स की तरह होती है, पजल्स की तरह, पहेली की तरह होती है। यानी आप इनको जब करने लगोगे तो आपको बहुत बहुत मजा आएगा, ठीक है। उसके अलावा एक और तरीका होता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को अच्छे से मेमोराइज करने का, मतलब समझने का, That is learning curve. Learning curve बोल सकते हैं या लर्निंग चार्ट बोल सकते हैं, ठीक है, जिसमें ए से बना बी, बी से बना सी, सी से बना डी, इस तरीके से आप याद कर सकते हो। अपने आप ये चार्ट बनाने चाहिए, अपने आप बनाने चाहिए। अपने आप बनाए हुए चार्ट बहुत अमेजिंग होते हैं, बहुत हेल्पफुल रहते हैं। किसी और के बनाए हुए चार्ट में कोई ना कोई अननोन रिएजेंट फंस जाएगा और उसमें स्टूडेंट परेशान होता रहेगा। अगली चीज़ जो है एप्लीकेशन पार्ट में वो बताऊंगा कि स्टिक टू द सिलेबस, ठीक है, स्टिक टू द सिलेबस। बहुत सारी चीज़ें ऐसी करा दी जाती हैं कोचिंग्स में, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में खासकर, जो रियल एग्जाम में नहीं आती या आने के चांसेस बेहद कम होते हैं। उस तरह के टॉपिक्स पे हमको परेशान नहीं होना है। पता लगे आप बहुत सारी ऐसी चीज़ों के लिए परेशान हो जो एग्जाम में पूछी ही नहीं जाती, तो you have to focus on what is being asked. अब ये कैसे पता लगेगा, कई स्टूडेंट्स को नहीं पता रहता, तो उसके लिए भाई साहब पीवाईक्यू जो होते हैं ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखो, उससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि भाई आप NEET की तैयारी कर रहे हो तो NEET में कैसे क्वेश्चन आते हैं, JEE की तैयारी कर रहे हो तो JEE में कैसे क्वेश्चन आते हैं, यानी your preparation must be strictly based on PYQs, ठीक है। अच्छा, ये डिफरेंट वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस करोगे ना, सिंगल करेक्ट हो गया, या जो एडवांस की तैयारी कर रहा है वो तो और भी वैरायटी करेगा, लेकिन कन्वर्जन्स करने का, सब्जेक्टिव क्वेश्चन करने का, इन सब का फायदा सभी स्टूडेंट्स को होता है, पता है। अलग अलग वैरायटी करोगे, पक्की बात है, गारंटी दे रहा हूं, इंप्रूवमेंट हो जाएगा, आपको चीजें याद होनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है ना। रिएजेंट ऐसे ही आपको याद होने शुरू हो जाएंगे। अच्छा, उसके अलावा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने के लिए देर आर वेरियस रिसोर्सेज, उसमें लेकिन सबसे अच्छा रिसोर्सेज मैंने आपको पहले ही बताया है, that is previous year questions, that is the best way. उससे अच्छा सोर्स कोई भी अवेलेबल नहीं है। ओके गाइज, बाकी अगर हम टेस्ट की बात करें तो टेस्ट में AOTS 2.0 लॉन्च हो चुका है, इसमें आपको एनरोल करना ही चाहिए because thousands of students every year AOTS का फायदा उठाते हैं। आप सभी को भी ये फायदा जरूर उठाना चाहिए to get the quality questions. Okay, and अगली चीज अगर मैं आपको बताऊं तो वो होता है बुक रीडिंग। देखो यार, अगर कोई एक बुक को रेफरेंस लेके उसको अगर आप अच्छे से रीड करते हो ना, पूरी बुक को रीड नहीं करना, ओकेजनल रीडिंग करनी है, मैकेनिज्म्स की, रिएजेंट्स की, रियल अंडरस्टैंडिंग डेवलप आ जाए हो जाएगी, मतलब समझ में आ जाएगा, फील आ जाएगी। बहुत प्यार से उन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ होता है कि एग्जैक्टली भाई हो क्या रहा है, ठीक है ना। तो ये बुक रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें मेरा रिकमेंडेशन हमेशा रहता है पीवाई ब्रूस। पीवाई ब्रूस का लेटेस्ट एडिशन जो है ये एक बुक है जिससे आप जनरल मैकेनिज्म्स को स्टडी कर सकते हो। वैसे तो हर बुक में कुछ ना कुछ नया मिलता है, पर इतनी बुक आप लेके रखने का कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। उसके अलावा शॉर्ट नोट्स, देखो यार रिवीजन करते हुए, मतलब क्लास नोट्स तो हेल्प करते हैं, लेकिन क्लास नोट्स में बहुत सारा इंफॉर्मेशन होता है, उस इंफॉर्मेशन को हमें शॉर्ट कर देना चाहिए, शॉर्ट नोट्स बना लेने चाहिए, लेकिन तभी बनाने चाहिए जब ये बाद का स्टेप है, जब हमें ऑर्गेनिक अच्छे से आने लग गई है, बस याद करने में दिक्कत आ रही है। तो शॉर्ट नोट्स अगर आप बना लोगे तो आप फास्टर रिवीजन कर सकते हो, और फास्टर रिवीजन कर सकते हो, बार बार फास्टर रिवीजन करोगे तो बस समझ जाओ, फिर उसके बाद आप you will be able to memorise, remember organic chemistry for long and long time. ये सारी बातों का आप ख्याल रखिए, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है ये बेस बनाना। एक बार आपका ये बेस सही से बन गया, आईयूपीएसी जल्दी से खत्म करो, जीओसी आइसोमेरिज्म में बहुत मतलब कर लो, लेकिन एटलीस्ट एक बेसिक लेवल पे कर लो ताकि समझ में तो आए बाद वाली चीजें, एटलीस्ट उतना तो कर लो। और उसके बाद रिएक्शन मैकेनिज्म में स्टार्टिंग वाला चैप्टर गेम चेंजर होता है। एक बार हाइड्रोकार्बन की अंडरस्टैंडिंग हो गई तो बाकी सब में भी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो ही जाती है, बिकॉज ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एवरीथिंग इज कनेक्टेड। आप ऐसा नहीं कर सकते कि ये जो पहला बेस है इसको छोड़ के सीधा रिएक्शन मैकेनिज्म कर लिया, एवरीथिंग इज कनेक्टेड। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस भी जनरली मल्टीपल कंसेप्ट आते हैं, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को समझना है, रटने का नहीं है। Guys make sure you hit the like button अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है। एंड गाइज आपने अगर अब तक ATP STAR को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe right now. And जो भी स्टूडेंट एनरोल करना चाहते हैं AOTS 2.0 में, this is the right time to do that. Make sure you do it as soon as possible. चलिए guys, take care and keep preparing well. Love you all.